हेलो दोस्तों, The Ultimate India में Abhishek Sarkar का आप सभी को नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों, इस समय भारत में एक प्रोटेस्ट चल रहा है, एक बहस चल रहा है। जेईई और नीट के जो स्टूडेंट्स हैं वो लोग चाहते हैं कि जो सितंबर में होने वाला एग्ज़ाम है वो पोस्टपोन हो जाए। पर दोस्तों, सरकार चाहती है कि एग्ज़ाम सितंबर में ही हो, जो सरकार ने बोला है। इसको लेके बहुत ज़्यादा बहस चल रही है, बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट चल रहे हैं। स्टूडेंट और उनके पेरेंट्स बहुत ज़्यादा नाराज़ है गवर्नमेंट से और सुप्रीम कोर्ट तक में स्टूडेंट्स ने अपील दायर कर दी है और कुछ पॉलिटिशियंस भी, राहुल गांधी, मनीष सिसोदिया, ये सब स्टूडेंट के समर्थन में आ गए हैं। तो दोस्तों, ये क्या है पूरा किस्सा, ये क्यों हो रहा है ये सब, ये पूरे डिटेल में हम आपको बताएंगे। ये वीडियो को एंड तक देखें और हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं कि जेईई और नीट एक्चुअली में होता क्या है। तो दोस्तों, जेईई नेशनल लेवल का इंजीनियरिंग का एंट्रेंस एग्ज़ाम है। दोस्तों, ये एग्ज़ाम दे के जो स्टूडेंट होते हैं वो इंजीनियरिंग कॉलेजेस में एडमिशन लेते हैं, उनकी रैंकिंग आती है, उसके बाद वो इंजीनियरिंग कॉलेजेस में एडमिशन लेते हैं। वैसे ही दोस्तों, नीट में जो मेडिकल के अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज करना चाहते हैं, जैसे एमबीबीएस वगैरह, उनका ये एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है। इस एंट्रेंस एग्ज़ाम के रैंकिंग के हिसाब से उनको मेडिकल इंस्टीट्यूट्स में एडमिशन मिलता है। तो दोस्तों, इस साल जेईई में जो इंजीनियरिंग के लिए है उसमें कुल मिला के साढ़े नौ लाख बच्चों ने रजिस्टर किया और दोस्तों जो आ, मेडिकल के लिए है नीट, उसमें कुल मिला के सोलह लाख बच्चों ने रजिस्टर किया। इसका एक एग्ज़ाम जनवरी में हो चुका है और दूसरा एग्ज़ाम अप्रैल और मई में होना था, पर दोस्तों कोविड सिचुएशन की वजह से ये एग्ज़ाम्स पोस्टपोन हो गए हैं। इक्कीस अगस्त को एनटीए ने ये घोषणा की कि जो नीट का एग्ज़ाम है वो होगा फर्स्ट से फिफ्थ सितंबर और दोस्तों जो जेईई का एग्ज़ाम है वो होगा तेरह सितंबर को। तो दोस्तों, आखिरकार जो स्टूडेंट्स हैं वो प्रोटेस्ट कर क्यों रहे हैं? दोस्तों, स्टूडेंट्स और उनके पेरेंट्स प्रोटेस्ट इसलिए कर रहे हैं क्योंकि पेरेंट्स कह रहे हैं कि अगर स्टूडेंट्स एग्ज़ाम देने जाएंगे तो उनको कोविड होने का खतरा हो सकता है, क्योंकि वहाँ पे जाके वो कई और बच्चों के कांटेक्ट में आएंगे, कई और लोगों के कांटेक्ट में आएंगे, तो इससे कोविड होने का खतरा हो सकता है। और दोस्तों, स्टूडेंट्स के साथ साथ उनके पेरेंट्स और उनके गार्जियंस, उनके ग्रैंडफादर, ग्रैंडमदर, इनको भी कोविड होने का खतरा हो सकता है। तो दोस्तों, स्टूडेंट्स एसोसिएशन ने ये फैसला किया कि वो गवर्नमेंट को बोलेंगे कि अभी एग्ज़ाम ना ले जब तक सिचुएशन थोड़ा बेटर ना हो, क्योंकि हर रोज़ अभी जो कोविड के केसेस है वो बढ़ ही रहे हैं और इसके बीच एग्ज़ाम कंडक्ट करना बहुत ही खतरा हो सकता है स्टूडेंट्स के लिए और उनके पेरेंट्स के लिए भी, और जो उनके घर में ओल्ड एज लोग रहते हैं उनके लिए तो सबसे ज़्यादा खतरा होगा। दोस्तों, स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि एक एग्ज़ाम के लिए वो अपनी और अपनी फैमिली की जान खतरे में नहीं डाल सकते। इस पर गवर्नमेंट का कहना है कि अगर अभी एग्ज़ाम नहीं हुआ, अगर सितंबर में एग्ज़ाम नहीं हुआ तो बहुत ज़्यादा डिले हो जाएगा। फिर अगले साल दो साल का एग्ज़ाम एक साथ होगा और जो इंस्टीट्यूट वगैरह है जहाँ पे एडमिशन होना है वहाँ पे दो साल के बच्चे इकट्ठा एडमिशन लेंगे, जिससे कि क्योस मच जाएगा। एक साल खाली रखना, सीट को खाली रखना सही बात नहीं होगा। पर दोस्तों, दिल्ली के एजुकेशन मिनिस्टर मनीष सिसोदिया ने कहा कि ये नहीं हो सकता कि इतने बड़े देश में जहाँ पे इतने सारे इंटेलेक्चुअल एजुकेटेड लोग हैं वो ये ऑल्टरनेटिव नहीं निकाल सकते जेईई और नीट के एंट्रेंस एग्ज़ाम का। वो लोग एडमिशन के लिए कोई और सॉल्यूशन नहीं निकाल सकते। ऐसा सोच पाना भी बहुत मुश्किल है, क्योंकि हर चीज़ का कोई ना कोई सॉल्यूशन होता है और बच्चों को अभी ख़तरे में डालना सॉल्यूशन तो बिल्कुल नहीं है, बल्कि हम लोग ये कर सकते हैं कि एडमिशन के लिए कोई और क्राइटेरिया, कोई और एग्ज़ाम, कोई और कुछ सॉल्यूशन हम लोग निकाल सकते हैं। दोस्तों, राहुल गांधी और कपिल सिब्बल ने भी स्टूडेंट्स का समर्थन किया है और गवर्नमेंट को बोला है कि स्टूडेंट्स की बात एक बार सुन ले, क्योंकि ये स्टूडेंट्स की जान पे आ पड़ेगी। पर दोस्तों, दुख की बात तो ये है कि इस पर मीडिया चैनल्स में कोई भी बहस नहीं हो रही है, सिर्फ एनडीटीवी जैसे कुछ चुनिंदा न्यूज़ चैनल को छोड़ के और कोई भी इन सब चीज़ों पे बहस नहीं कर रहा है। शायद दोस्तों न्यूज़ चैनल के लिए जो एजुकेशन वगैरह है वो सेकेंडरी है और जो और सारे मसाले वाले न्यूज़ है, टीआरपी वाले न्यूज़ है, वो सबसे पहले है, हो सकता है। तो दोस्तों, आपको चुनना है आपको कौन सा न्यूज़ देखना है, और ऐसे वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। जय हिंद दोस्तों।